Hello everyone! Welcome to my channel, मैं हो Neha Guru , 1994 आज हम दोग बनाएंगे pineapple cream Generally pineapple आप सब ने या रायते के फ़र्म में खाया ही होगा यह पाइनेपल शेक ले लेते हैं पाइनेपल कट करके पीसेस ऐसे भी खाते है आज हम लोग बनाते है पाइनेपल क्रीम तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं पाइनेपल क्रीम बनाने के लिए ये पाइनेपल मैं ले आई थी बजार से इसको हम बारी पीसिस में कट कर लेंगे साथी मैं सबसे पहले मैं क्रीम ले रही हूँ क्रीम के अंदर हम शुगर मिक्स करेंगे ये हमने एक क्रीम इसके अंदर निकाल ली है मैंने लगबग 300 ml इसमें क्रीम लिया है अब हम इसमें मिक्स करेंगे शक्कर शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी मिक्स कर सकते हैं अगर आपको जादा मीठा पसंद हो तो आप जादा शक्कर डाल सकते हैं और कम मीठा पसंद हो तो कम डाल सकते हैं और एक चीज ये भी डिपेंड करती है कि आप जो पाइनेकल ले रहे हो उसमें भी डिपेंड करता है अगर आपके पास powdered sugar हो, तो भी अच्छी बात है, आप powdered sugar mix करेंगे तो जल्दी हो जाएगा, otherwise इसको mix करने में थोड़ा time लगेगा, लेकिन ये भी अच्छे से mix हो जाएगा, जब तर हम cream को फैटते रहेंगे, और शक्कल mix करेंगे तो हमने ये cream में शकल mix कर ली है, सात्मी में ने pineapple को cut कर लिया है, इसके जो काटे थे वो हमने side से निकाल दिये हैं, बस इस चीज का बहुत ध्यान रखना, ये pineapple मीठा था, इसलिए मैंने sugar syrup में ही डाला, अगर आपका pineapple खटा है, तो आप इसको थोड़े sugar syrup में रखेंगे, तो उसमें मीठा पल आ जाएगा, तो अब बस हम इसको इसमें mix कर लेते हैं, इसको mix करके एक चीज का हमें ध्यान रखना है, कि इसको cream के अंदर mix करने के बाद लग बग, या कम से कम, आदा घंटा तो हमें इसको frizz में रखना ही है, ताकि जो pineapple और cream है, उसमें उनका टेस्ट आ आएगा, इसा लगा सिर्फ pineapple के उपर cream लग चुका है, जब हमें चाहिए कि cream में भी pineapple का flavor आए या टेस्ट आए तो हमें उसको लगबर आदा हंटा, जादा लखो के तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो यह देखिए, और cream भी इतना रखना है, ताकि अच्छा लगे एकदम ड्राय होगा तो मज़ा नहीं आएगा, तो यह देखिए, पाइनेपल क्रीम, तो अब मैं इसको फ्रिज में रखनाती हूँ, थोड़े मेलनेट होने के लिए, आदे से एक घंटे के लिए, उसके बाद हम टेस्ट करके देखते हैं कैसा बना, तो यह मैंने एक घंट पाइनेपल क्रीम रेड़ी है, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगी है, साथ में मैंने डेकोरेशन के लिए इसके अंदर थोड़े से काजू और केसर मिक्स की है, वो टेस्ट है अगर आपको अच्छी लगती है तो आप मिक्स करिए, बहुत ही यमी बनिये, यह ब बहुत है